गुद मॉर्निंग फ्रेंड सुबा के बजने वाले तीन और हम निकलें मिडिल अमान के ट्रिप के लिए तो नहीं निकला आई हो वेलकम गुद मॉर्निंग बॉनने आए सुबा सुबा अबर्णा पड़ा चलके उसके बाद हम निकलें फर्स्ट टॉपच की तरफ जो है अबर्डीन बजार अबर्डीन बजार अबर्डीन बजार अबर्डीन बजार तो हम पहुंच गया हैं अबर्डीन बजार जहां पर सारे बस रुपते हैं प्राइवेट और एस्टेस तो यहीं से बाकी पसेंजर को लेके हम चलेंगे मीडेल अंडमान के लिए और यह बस मीडेल अंडमान तक है जाती है तो अब बज गया है करीबन तीन पचास तो बरावर टाइमिंग में ही बस छोड़ रहा है यहां से तो फाइट अटी होने वाले हैं तो हम रुके हैं यहां पर जिर्गा टान तो यहां पर वाज शुरूम वगयरा यूज कर सकते हैं और यहां से छे बचे गेट पर छोड़ी है जो कनवे होता है क्योंकि आगे बफर जोन है जर्वा एरिया तो सारी काड़ी वगयरा यहां प और चोटी गाड़ी जो ट्रावल्स की गाड़ी है बड़ी गाड़ी है सब एक कन्वे में जाती है सामने आपको छोटे-छोटे इंस्टॉर मिल जाएगी जहां से ब्रेकवस्ट वगयरा पानी वगयरा ले सकते हो और इसके सामने यह वीडियो हम नहीं निकाल सकते क्योंकि बफर जोन है और मिलते हैं मिडल स्ट्रेट पर करीबन 735 होने वाले हैं और हम पहुंच गया है यह बोट में चड़ा जाएगा जो हमें दूसरे आईलेंड जाना है जिसे हम बोलते हैं बारेटाइन आईलेंड यह आकर आज आज़िए हमारा बस है जो बस में हम लोग ट्रावल कर रहे हैं यह रंगत तक जाते हैं देखियें तो करीबन 20 मेट के राइट के बाद हम पहुंचेंगे बारेटाइन आईलेंड और बोट काफी ओवर्लोडड बर चुका है और बोट काफी स्लो चल रहा है इदम नहीं के बराबर तो हमारे साब में जो जट्टी दिख रहे है वो बारेटाइन आईलेंड को जट्टी है तो फाइनली हम पहुंच चुके हैं बा तो अब हम पहुंच गए हैं कदमतला ब्रीच की दरफ जो एंडामान का लॉंगस प्रीच है और यह बनने के पाद काफी अच्छ हुआ क्योंकि काफी टाइम यहां पे सेर्व होता है नहीं तो पहले कदमतला तक जाने के लिए पे एक फेरी लेना पड़ता था वह साइट पर जट्टी देख रहा हो तो वहां तक चलिए तो फाइनली 10.30 तक हम लोग पहुंच गया है रंगत तो मिलते हैं नेक्स ब्लॉक पर बाकी का भी दिखाएंगे रंगत में और मेडेले लेंडा मन में क्या क्या दिखते हैं आपे झाती है रग तो में पली है की खरी द कर दोहा दिखसा